हमें तुक्का लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए? अगर लगाना चाहिए तो किस परिस्थिति में लगाना चाहिए? ध्यान से सुनना, मैं इसको पहली बात तुक्का नहीं बोलूंगा, मैं इसको बोलूंगा कैलकुलेटेड रिस्क लेना। क्या बोलूंगा? कैलकुलेटेड रिस्क लेना। मैं इस सवाल का जवाब दो तरह के विद्यार्थियों के लिए देना चाहता हूं। एक वो जिनकी मैथ्स अच्छी है, जिनकी मैथ्स बढ़िया है, मैथ उनकी स्ट्रेंथ, और एक वो जिनको पता है कि मैथ्स किए बिना एनडीए का रास्ता नहीं खुलता है, मैथ्स लेकिन उनकी स्ट्रेंथ नहीं है, लेकिन उनको एनडीए में जाना है। दो रेफरेंस में मैं इस सवाल को आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। पहली बात क्या कि अगर मैथ्स तुम्हारी पॉजिटिव है और मैथ्स नेगेटिव है, किस तरीके से तुम डिसाइड करोगे कि तुम्हें तुक्का लगाना है कि नहीं लगाना है? ठीक, ध्यान से सुनना। अगर मैथ्स तुम्हारी स्ट्रेंथ है तो डेफिनेटली 120 सवाल हैं आपके पास 150 मिनट में करने के लिए। 150 मिनट में करने के लिए आपके पास 120 सवाल है, ठीक है। मेरा यह मानना है कि जिस विद्यार्थी की भी गणित अच्छी है वो कम से कम 60 से 70 सवाल आराम से कर लेगा। कितने देर में? मैक्सिमम 100 मिनट में, मैक्सिमम 100 मिनट में, या और बढ़ा लो थोड़ा, 120 मिनट कर लो, 2 घंटे कर लो, ठीक है। 120 मिनट में जिसकी भी मैथ वो लग रहा है उसको कि अच्छी है, ग्यारहवीं बारहवीं में उसने पढ़ाई की है, तो वो 120 मिनट में 120 क्वेश्चन में से लगभग 60 से 70 सवाल कर लेगा। अब बात यह आती है, कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो टाइम टेकिंग होते हैं या जिसके बारे में कुछ आइडिया नहीं लगता है। मेरा यह मानना है जिसके बारे में तुम्हें कुछ आइडिया नहीं लग रहा है उसको छोड़ दो, उसमें तुक्का मत लगाओ, ठीक है। और अगर तुमने पढ़ाई की है तो तुम्हारा अटेम्प्ट ठीक है, तुम्हारी एक्यूरेसी बढ़िया है, राइट। तो अब जो आप चांस लेंगे, राइट, इस सिचुएशन में आप मार्क्स बढ़ाने के लिए चांस लेंगे, राइट, मार्क्स बढ़ाने के लिए चांस लेंगे, तुक्का लगाने के लिए चांस नहीं लेंगे, अपने अटेम्प्ट बढ़ाने के लिए चांस नहीं लेंगे, आप मार्क्स बढ़ाने के लिए चांस लोगे। There is a difference, attempt को बढ़ाना और मार्क्स को बढ़ाना, there is a difference. Attempt बढ़े ना बढ़े, मार्क्स बढ़ना चाहिए, ध्यान रखना इस बात को। गलत अटेम्प्ट कर दिए तो मार्क्स कम होगा, सही अटेम्प्ट का पैटर्न रखे, STRATEGY सही रखे तो मार्क्स बढ़ेगा, ठीक है। तो कैसे इस बात को हैंडल करोगे, इस बात को बहुत ध्यान से सुनना। तीन तरह के सवाल होते हैं मेरे ओपिनियन में। एक सवाल वो जो देखते ही तुम्हें आता है, फट से आता है। दूसरा सवाल वो कि आता तो है लेकिन टाइम टेकिंग है, एक बार में पढ़ के लगा हाँ यार ये कॉन्सेप्ट तो किया लेकिन अभी दिमाग में नहीं आ रहा है। और तीसरा वो जो तुमने पढ़ा और कुछ समझ में ही नहीं आया। मेरा ये मानना है, मेरा ये मानना है सबसे पहले आपको कौन से सवाल करने चाहिए, आपको वो सवाल करने चाहिए जो खट से हो रहे हैं।
जो लग रहा है हो जाएंगे लेकिन अभी आइडिया नहीं लग रहा उनको सर्कल कर लो। और जो तुमने पढ़ लिया और तुम्हें दिख रहा है कि भैया ये तो होना ही नहीं है, उसको ऐसे क्रॉस करो। तो अगर तुम्हारी मैथ्स अच्छी है तो लगभग तुम 60 से 70 क्वेश्चन पहले गो में कर चुके हो, तुमने ये वाला सवाल कर लिया लगभग एक सौ, सौ मिनट, एक सौ बीस minute, depending upon your speed and your practice, ठीक है। और अगर तुम्हारी मैथ्स कमजोर है तो मैं ये मानता हूं 25 से 40 सवाल तो फिर भी इसी इतने ही मिनट में, कितने मिनट में भैया, लगभग 120 मिनट। अगर तुम्हारी मैथ्स कमजोर है फिर भी तुम्हें कट ऑफ क्लियर करना है तो भाई इतना तो तुमने भी पढ़ा होगा ना, ताकि तुम 120 में से कम से कम 35-40 कुछ तो करोगे। करोगे कि नहीं करोगे? मॉक टेस्ट दे ही रहे होगे मैं उम्मीद करता हूं, अगर तुम इतना सिंसियरली फॉलो कर रहे हो, डाउट्स पूछ रहे हो, तो मुझे लगता है मॉक टेस्ट वगैरह तो दे रहे हो, ठीक है ना, हाँ या ना? ओके। तो इस सिचुएशन में आप कैसे इसको हैंडल करेंगे, हम इनकी बातें यहां पे कर रहे हैं। तो आपके पास 25 से 40 सवाल आप 120 मिनट में कर चुके हैं, ठीक है। अगर आपकी मैथ्स कमजोर है तो मैं बात कर रहा हूं, और एनडीए में सिलेक्शन चाहिए ही चाहिए। अगर आपकी मैथ्स अच्छी है तो आप कम से कम 60 से 70 क्वेश्चन कर चुके हैं इतनी ही देर में, ठीक है। इतने देर में इस सिचुएशन में आने के बाद आप ओएमआर जरूर से रंग लीजिएगा। और उसके बाद ये जो प्रश्न है दूसरे कैटेगरी के, दूसरे कैटेगरी के, राइट, कि आपको पता है कि हाँ इसके बारे में थोड़ा आइडिया तो है, थोड़ा आइडिया तो है, बिल्कुल जिसके बारे में कोई आइडिया नहीं है वहां तुम कोई रिस्क नहीं लोगे। See, there is a difference between taking risk and taking calculated risk. I strongly believe that you must take calculated risk. Calculated risk लेना कंपलसरी है एग्जाम में भी और जिंदगी में भी। मतलब हमें पता होना चाहिए कि अगर हम लूज करेंगे तो हम कितना लूज करेंगे, अगर गेन करेंगे तो कितना गेन करेंगे। That is called calculated risk. और अगर हमें पता ही नहीं है कि हम क्या लूज करने वाले हैं, क्या गेन करने वाले हैं, that is called risk. Risk गधे लेते हैं, कैलकुलेटेड रिस्क समझदार लोग लेते हैं, और आप डेफिनेटली समझदार हैं। मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? ठीक है। तो इस तरह के सवाल में जहां तुमने फर्स्ट गो में उसको छोड़ दिया, उसको तुम किस तरीके से हैंडल करने वाले हो, उसको तुम किस प्रकार से देखने वाले हो, इसकी बात हम यहां पे कर रहे हैं, ठीक है। आप क्या करेंगे, इन सवालों को पढ़ेंगे, ऑप्शंस देखेंगे। जब भी आप ध्यान से सवाल को फॉलो करेंगे, उसके बारे में आपको थोड़ा भी अगर हिंट भी है तो तुम ऑप्शन देख के ये बता दोगे चार में से ये दो ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। उन दो ऑप्शन को आप क्रॉस कीजिए, बच गए जो दो ऑप्शन उसमें आप चांस लो, उसमें आप चांस लो। क्योंकि अगर मैं एज ए मैथमेटिक्स टीचर बोलूं तो अगर तुम बिना देखे क्वेश्चंस पे A B C A B C A B C कर रहे हो, दैट इज रिस्क।
वहां तुम्हारे सही होने की प्रोबेबिलिटी 25% है, 1/4 है। लेकिन अगर तुम देख के समय लगा के कॉन्सेप्ट के साथ देख रहे हो कि ये दो तो हो ही नहीं सकता, तुमने अपने सही होने की प्रोबेबिलिटी को 50% कर लिया, राइट। तुम्हारे सही होने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई, 50% हो गई, वो बढ़ गई। तो तुम्हें इस सिचुएशन में इस बात को समझना है कि किस प्रकार से आप उसको हैंडल कर पाए। बात समझ में आ रही होगी आपको। तो अटेम्प्ट अब डेफिनेटली अगर तुमने 25 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं तो चांसेस ऑफ सिलेक्शन मेरे ख्याल से तो ऑलमोस्ट जीरो मान के चलो। अगर तुमने 25 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं 100% एक्यूरेसी से, 2.5 नंबर के हिसाब से कितने नंबर होते हैं, 62.5। 62.5 में भाई आज तक तो कट ऑफ नहीं क्लियर हुआ है, है ना। एक बार को 30 गुने 2.5 करेंगे तो 75 होगा, वहां फिर भी एक बार वो कट ऑफ पहुंचा है कि हाँ भाई चलो 75 में तो कट ऑफ कई बार क्लियर हो जाता है, बट साढ़े बासठ में तो क्लियर नहीं होता है। समझ रहे हो ना, अगर 100% एक्यूरेसी है तब भी। I hope you are getting my point. इन बातों को इस समय नहीं समझे तो कब समझोगे, अभी तो समझना ही पड़ेगा इन बातों, ठीक है। तो इस सिचुएशन में हमें ये बातें एकदम क्लियर होनी चाहिए। अब हमें यहाँ पे अटेम्प्ट बढ़ाना ही पड़ेगा। अगर आपकी मैथ स्ट्रेंथ है तो आपको यहाँ अपना मेरिट लिस्ट ऊपर लेके जाना है, इसलिए आपको अपने नंबर बढ़ाने हैं। और अगर आपकी मैथ्स वीकनेस भी है तो तुम्हें कट ऑफ क्लियर करना है, इसलिए तुम्हें कैलकुलेटेड रिस्क लेना है, रिस्क नहीं लेना है मेरे भाई। You need to take calculated risk, ठीक है। देखो जरा इस बात को ध्यान से समझने का प्रयास करो। अब ये मान लेते हैं लगभग अच्छे बच्चों के लिए जिनकी मैथ स्ट्रेंथ है, उनके लिए मान लेते हैं उन्होंने लगभग 20 से 30 क्वेश्चन यहां आइडेंटिफाई कर रखे हैं, 20 से 30 क्वेश्चन यहां आइडेंटिफाई कर रखे हैं जो उनको पता है कि हाँ ये हो सकता है। 20 क्वेश्चन बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ा, बिल्कुल ही पल्ले नहीं पड़ा, छोड़ो ना, टेंशन मत लो। आपकी सिलेक्शन ये डिसाइड नहीं करती है कि आपने डिफिकल्ट क्वेश्चन किया है कि नहीं किया है, आपकी सिलेक्शन ये डिसाइड करती है कि पेपर में आए हुए सारे आसान क्वेश्चन आपने किए हैं कि नहीं किए हैं। अगर आपने पेपर में आए हुए सारे आसान क्वेश्चन किए हैं, आपका सिलेक्शन कोई रोक ही नहीं सकता। ध्यान रखना इस बात को मेरी, ठीक है। इस सिचुएशन में अब आप यहां पे अगर देखते हो तो ये जो सेकंड कैटेगरी के क्वेश्चन है आपके, ये फर्स्ट कैटेगरी था जो आपने कर लिया। वीक, वीक स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूं जिनकी मैथ्स कमजोरी है, स्ट्रेंथ नहीं है। जो सेकंड कैटेगरी है जो तुम्हें लगता है हाँ पढ़ा तो है, पढ़ा तो है सर हमने, लेकिन कुछ याद नहीं आ रहा है, बाद में देखेंगे, अभी नहीं देखेंगे, बाद में देखेंगे। आखिरी के 30 मिनट के लिए मास्टर साहब ने बताया है कि ये सब करना, 30 मिनट 50 मिनट डिपेंड करता है तुम 100 मिनट में यहाँ पहुंच रहे होगी, 200 120 मिनट, ठीक है। 120 मिनट से अधिक मत लेना, ये बात भी पक्की है। Don't take more than 120 minutes, don't take more than 2 hours, ठीक है। लास्ट के 30 मिनट में तुम्हें यही काम करना चाहिए।
अगर तुमने अपने आते हुए सारे इजी क्वेश्चंस कर लिए हैं तो अब तुम्हें यही काम करना चाहिए। तो आपके लिए जिनकी मैथ्स कमजोर है, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से, मेरे अनुभव के हिसाब से, लगभग आपको यहाँ पे 40 से 50 या 40 से 60 क्वेश्चन यहाँ मिलेंगे जो आपको लग रहा होगा हाँ ये आता तो है लेकिन कुछ मिसिंग है। तो भाई टेंशन मत लो, तुम रिलैक्स होके उसके ऑप्शंस एनालाइज करो, क्वेश्चन को देखो, ग्राफ बनाओ, डायग्राम देखो, कौन सा हो सकता है कौन सा नहीं हो सकता है। कई बार ऐसे ऑप्शंस भी आते हैं, बहुत ध्यान से देखना, root three plus one, root three minus one, two root three plus one, two root three minus one. तुमने उसको ग्राफिकली एनालाइज कर लिया और तुमने ये देख लिया कि इसका आंसर लगभग दशमलव पांच के आसपास है। कितना आंसर है? दशमलव पांच के आसपास, ठीक। तो तुम वैल्यू चेक करो ना यार, रूट थ्री कितना है? एक दशमलव सात, कितना हो गया? टू पॉइंट सेवन, नहीं हो सकता। ये कितना है? पॉइंट सेवन, एक बार को हो सकता है, इसको रिजेक्ट नहीं कर सकते। ये कितना है? ये तो बहुत ही बड़ा है, वन पॉइंट सेवन का दो गुना तीन दशमलव चार प्लस ये चार दशमलव चार, हो ही नहीं सकता, नॉट पॉसिबल। और one point two point three point four minus this, ये भी नहीं हो सकता। तो आंसर इसमें क्या मार्क करोगे? पॉइंट सेवन, यही आंसर। क्या बताना चाह रहा हूं, क्या समझ पा रहे हो मेरे भाई? राइट, तुक्का नहीं लगाना है, कैलकुलेटेड रिस्क लेना है, क्वेश्चन की सिचुएशन को समझना है, ऑप्शंस को एनालाइज करना है, ऑप्शंस को एनालाइज करना है, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, right. I hope you are getting my point. इस तरीके से करके ये वाले जो क्वेश्चंस हैं अच्छे बच्चों के लिए जिनकी स्ट्रेंथ है, वो जो 20-30 क्वेश्चन है, इनमें से अगर तुम आधे भी कर रहे हो विथ 50% एक्यूरेसी, राइट, दो ऑप्शन डिलीट कर दिए तो जरूर मार्क करना, जो बचे हुए एक है उसमें से एक जरूर मार्क करना, छोड़ना मत उसको। कैलकुलेटेड रिस्क लेना जरूरी है एग्जाम में भी और लाइफ में भी, याद रखना मेरी बात, ठीक है। जो बच्चे वीक हैं उनके लिए तो भैया कुछ है ही नहीं, तुम्हें तो करना ही करना है, रिस्क नहीं लेना है, कैलकुलेटेड रिस्क लेना है। यानी लगभग ये जो 20 से 25 क्वेश्चन का रेंज आप करेंगे, 40 से 50 में से 20 से 25 क्वेश्चन, यानी अटेम्प्ट को यार कम से कम 50 55 60 तो ले जाओ, ताकि कुछ मौका तो हो अंदर घुसने का, ठीक है। या तो एक्यूरेसी बहुत बढ़िया रखो कि सर हमने 40 किए हैं एकदम एक्यूरेट हैं, हम नहीं लगा रहे तुक्के, ठीक है चलेगा, वो STRATEGY कामयाब हो सकती है। अगर पेपर ठीक ठाक है तो 100 नंबर अच्छे होते हैं, कट ऑफ के लिए बहुत क्लियर है, बहुत बढ़िया है। लेकिन अगर मामला हल्का है तो भाई यहाँ पे कैलकुलेटेड रिस्क तुम्हें लेना है, you must take the calculated risk, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपका ये जो सवाल था सर तुक्का कैसे लगाएं, इस पे हमने बहुत डिटेल जानकारी आपको देने का प्रयास किया। मैं उम्मीद करता हूं आप इस बात को एग्जाम में एग्जीक्यूट करके आएंगे। Planning is one thing and execution is the other thing.
The winner is the one who keeps the execution very well, right. Execution ही इंपॉर्टेंट है, कितना बढ़िया तुम उसको जमीनी स्तर पे अप्लाई करते हो, दैट इज इंपॉर्टेंट। उम्मीद करता हूं आप मेरी बातों से सहमत हैं और आप इसको 3 तारीख को अप्लाई जरूर करेंगे, ठीक। अगला सवाल एक आपने पूछा था sir, time management. Time management किस तरीके से पेपर अटेम्प्ट करें, मुझे लगता है मैंने इसका जवाब अभी अभी तुम्हें दिया है, किस तरीके से टाइम को मैनेज करना है, राइट। सबसे पहले पेपर अटेम्प्ट कर लेना बड़े प्यार मोहब्बत के साथ। जो टिक वाले सवाल है, अब तुम मेरे हिंट को समझते होगे, टिक मतलब क्या, गोला मतलब क्या, क्रॉस मतलब क्या। अब ये बात तुम समझने लगे हो, ठीक है। जो टिक वाले सवाल हैं ये 90 से 120 मिनट में तुम्हें सारे कर जाने हैं, ठीक, समझ गए। जो गोले वाले सवाल हैं वो उसी 90 से 100 मिनट में तुम्हें आइडेंटिफाई कर लेने हैं कि ये गोले वाले सवाल हैं, आखिरी से 30 40 50 मिनट में देख लेंगे, ठीक, राइट। जब तुम टिक वाले सारे सवाल कर लोगे उसी समय तुम ओएमआर रंग लोगे, ओएमआर पूरा पूरा फिनिश कर लोगे, जितने अटेम्प्ट कर लिए ध्यान से केयरफुली उसको रंगोगे, गलती मत करना, ठीक। ओएमआर सही तरीके से रंगने की प्रैक्टिस आपने की होगी, मुझे ऐसी उम्मीद है, ठीक है भैया। और आखिरी बात क्या कि जब आपने उसको रंग दिया, फिर अब किसकी बारी है, गोले वाले सवाल को करने की, ठीक है। इस तरीके से 150 मिनट तुम्हें सही तरीके से यूज करने हैं। पहले ही मिनट से अपना make sure you are giving your best.